Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Elizabeth Barrett Browning की एक फेमस sonnet के बारे में जिसका नाम है How Do I Love Thee. ये sonnet उनकी कलेक्शन सोनेट्स फ्रॉम पोर्चुगीज़ में sonnet नंबर 43 के नाम से पब्लिश हुई थी। इसे 1850 में पब्लिश किया गया था। ये sonnet एक लव पोएम या एक लव लेटर है उनके हस्बैंड रॉबर्ट ब्राउनिंग के लिए। Poetess इसमें बताती हैं कि वो अपने हस्बैंड से कितना प्यार करती हैं और बहुत ही ब्यूटीफुली अपने प्यार को डिस्क्राइब करती हैं। उनके हिसाब से उनका प्यार लिमिटलेस और selfless है। वो बिना कुछ सोचे बस उनसे प्यार करती हैं और साथ ही उनके प्यार पर समय का कोई असर नहीं पड़ता है। वो दिन हो या रात हो, हमेशा उनसे वैसा ही प्यार करती हैं। यहाँ तक कि उनका मानना है कि अगर गॉड उन्हें इजाज़त दे तो वो मरने के बाद भी अपने हस्बैंड से बिल्कुल वैसे ही प्यार करती रहेंगी। ये एक पेट्रार्कन sonnet है जिसे एक ऑक्टेव और एक सेस्टेट में बांटा गया है। साथ ही इसमें आयम्बिक पेंटामीटर का यूज़ हुआ है। इसकी राइमिंग स्कीम है A B B A, A B B A, C D C D C D. Friends, Elizabeth Barrett Browning एक विक्टोरियन इंग्लिश पोइट थी जिनका जन्म हुआ था 6 मार्च 1806 में और उनकी डेथ हुई थी 29 जून 1861 में। और उनकी शादी हुई थी फेमस पोइट रॉबर्ट ब्राउनिंग से, जिनके बारे में हम जानते ही हैं, हमने उनकी कुछ पोएम्स भी पढ़ी हैं। और उनकी फेमस पोएम्स में शामिल थी How Do I Love Thee and Aurora Leigh. तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। How do I love thee, यानी मैं तुम्हें कितना प्यार करती हूँ, तुम्हें कितना चाहती हूँ। Let me count the ways, मुझे गिनने दो उन सभी तरीकों को जिससे मैं तुम्हें चाहती हूँ, तुम्हें प्यार करती हूँ। I love thee to the depth and breadth and height, यानी मैं तुम्हें उस लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तक चाहती हूँ। माई सोल कैन रीच, जहाँ तक मेरी आत्मा पहुँच सकती है, यानी मैं अपनी आत्मा के हर एक छोर से तुम्हें चाहती हूँ। When feeling out of sight, यानी जब मेरी आत्मा नज़र से दूर हो जाए। For the ends of being an ideal grace, और उन गोल्स तक जाती है और मुझे गॉड से जोड़ती है हमेशा के लिए, यानी कि मेरा प्यार अंतहीन है और मेरी आत्मा से जुड़ा हुआ है जो मुझे गॉड के करीब लाती है और इसलिए हमारा प्यार सच्चा है, बहुत मजबूत है। I love thee to the level of every day's most quiet need, यानी मैं तुमसे उतना ही प्यार करती हूँ जितना तुम्हें हर रोज़ किया जाना चाहिए, उतना प्यार जितना तुम्हारा हक है और जितनी तुम्हारी ज़रूरत है।
By sun and candle light, और ये प्यार तुम्हें कभी भी मिलेगा, चाहे वो दिन का समय हो जब आसमान में सूरज हो, या रात का समय हो जब हम मोमबत्तियों की रोशनी में बैठे हों। दोनों ही समय में, चाहे दिन हो या रात हो, मेरा प्यार हमेशा बराबर होगा और हमेशा तुम्हारी ज़रूरत को पूरा करेगा। I love thee freely as men strive for right, और मैं तुमसे बिना डरे प्यार करूँगी, अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से, उन लोगों की तरह जो अपने हक के लिए लड़ते हैं, क्योंकि तुम्हें चाहना, तुम्हें प्यार करना मेरा हक है। I love thee purely as they turn from praise, मैं तुमसे प्यार करती हूँ और ऐसा करने में मुझे खुद की कोई भी परवाह नहीं है। मेरा प्यार बिल्कुल सच्चा है, प्योर है और इसके लिए मुझे कोई तारीफ़ नहीं चाहिए। बिल्कुल उन लोगों की तरह जो कोई अच्छा काम करके खुद अपनी तारीफ़ नहीं करते हैं, उन्हें तारीफ़ों की परवाह नहीं होती है। I love thee with the passion put to use in my old griefs, यानी मैं तुम्हें उस पैशन से, उस जुनून से प्यार करूँगी जितने पैशन से मैं अपने दुखों को महसूस किया करती थी और उन पर आंसू बहाया करती थी। बिल्कुल उतना ही जुनून रहेगा मेरे प्यार में। And with my childhood's faith, और साथ ही मेरे प्यार में एक फेथ होगा, एक विश्वास होगा, बिल्कुल वैसा ही विश्वास जैसा एक बच्चे को होता है, एक बच्चे के मन में होता है। उसी तरह का विश्वास जो मेरे अंदर भी था जब मैं बच्ची थी। मेरे प्यार में भी उतना ही विश्वास है, उतना ही फेथ है। I love thee with a love I seem to lose, मैं तुमसे प्यार करती हूँ और मेरा ये प्यार मुझे लगा था कि मैंने खो दिया है, लेकिन ये मेरे अंदर ही था और मैं तुम्हें उसी प्यार से प्यार करती हूँ। विथ माय लॉस्ट सेंट्स, और मुझे लगा था कि मेरा प्यार कैसे खो गया है, तो जब मैंने सेंट्स में, यानी कि अच्छे लोगों में, धार्मिक लोगों में अपना विश्वास खो दिया था, उसी वक्त मुझे लगा था कि मेरा प्यार भी उस विश्वास के साथ जा चुका है। लेकिन मैं जितना तुमसे प्यार करती हूँ, अब मुझे विश्वास हो गया है कि मेरा प्यार कहीं नहीं गया, बल्कि वो तुम्हारे पास चला गया है। मैं तुम्हें चाहने लगी हूँ, तुमसे प्यार करने लगी हूँ। I love thee with the breath, यानी मैं तुम्हें अपनी हर सांस से प्यार करती हूँ। Smiles, tears of all my life, और अपनी सांस के साथ ही अपनी मुस्कान से, अपने आंसू से, अपने पूरे जीवन से मैं तुम्हें प्यार करती हूँ। यानी मेरा ये पूरा जीवन सिर्फ तुम्हें प्यार करने के लिए है और इसका कोई भी यूज़ नहीं है। मैं सिर्फ तुमसे प्यार करती हूँ, तुम्हें चाहती हूँ। एंड इफ़ गॉड चोज़, यानी अगर भगवान ने हमें चुना और हमें हेवन में अपने साथ एक जगह दी, I shall but love thee better after death. तो मैं मरने के बाद अपनी आफ्टर लाइफ में तुमसे और भी ज़्यादा प्यार करूँगी। यानी मरने के बाद मेरा प्यार कम नहीं होगा, उल्टा और बढ़ जाएगा और हम मरने के बाद भी साथ रहेंगे, एक दूसरे से प्यार करते रहेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएम ख़त्म होती है। ये एक लव सॉन्ग है और इसमें पोएट का अपने हस्बैंड के प्रति जो प्यार है वो हमें साफ नज़र आता है। वो अपने हस्बैंड को बहुत प्यार करती हैं और वो उनके लिए कुछ भी कर सकती हैं। यहाँ तक कि उनका मानना है कि अगर वो मर भी जाएंगी तो उनका प्यार घटेगा नहीं, उल्टा और बढ़ जाएगा और वो हमेशा एक साथ रहेंगे, मौत भी उन्हें अलग नहीं कर सकती है। तो ये थी फ्रेंड्स Elizabeth Barrett Browning की poem How Do I Love Thee.